अस्सलाम everyone, welcome back to my channel. आज की खास रेसिपी है छोटे बच्चों के लिए, जो कि chicken paya soup, क्योंकि हम उसमें चिकन के पैर ऐड करने वाले हैं। ये चिकन के पैर हमें इजीली चिकन शॉप में मिल जाते हैं। एक पैर हमें अच्छे से वॉश करके उसको बॉईल करना है। बॉईल करने से उसकी जो स्किन है ना, वो इजीली निकल जाती है। चिकन का ये पैर सूप में ऐड करने से चिकन का न्यूट्रिशन डबल हो जाता है, जैसे कि बच्चों की बोन स्ट्रांग होने में मदद हो जाती है। उसके साथ साथ बच्चों के स्किन हेल्थ बहुत ही अच्छा रहता है। उसके साथ साथ इम्यूनिटी बढ़ाने में भी मदद करता है। इसके लिए ये सूप मैं मेरे बेटे को हफ्ते में एक बार बनाती ही हूँ। ये सूप बनाने के लिए मैंने छोटे चार बोनलेस पीस और एक हड्डी वाला पीस और जो पैर हमने रेडी करके लिया है वो ले ली हूँ। सबसे पहले एक टोप में एक चम्मच तेल ऐड करेंगे, उसमें पाव चम्मच अदरक का पेस्ट, पाव चम्मच लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। उसके बाद जो हमने चिकन रेडी करके रखा है वो ऐड कर देंगे। चिकन को थोड़ा भूनने के बाद हम उसमें ड्राई स्पाइसेस ऐड करेंगे, जैसे कि पाव चम्मच हल्दी पाउडर, पाव चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा हरा धनिया और उसके बाद पाव चम्मच ज़ीरा पाउडर। हरे धनिए का बहुत ही अच्छा टेस्ट और बहुत ही अच्छी खुशबू आती है सूप में, तो ये तो आपको डालना ही है। उसके बाद हम टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा नमक भी ऐड कर देंगे। अभी हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। इसमें मैंने दो चम्मच पानी ऐड करी हूँ, क्योंकि तेल कम है तो कभी मसाले जल ना जाए। अभी हम इसे ढक के दो से तीन मिनट अच्छे से पकाएंगे और ऊपर जो बर्तन रख रहे हैं उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। हमारा चिकन अभी पक गया है। अभी हम इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे। भाप में पकाने से चिकन एकदम सॉफ्ट और जूसी बन जाता है। ऊपर के बर्तन का गर्म पानी हम इसमें ऐड कर देंगे। टोटल मैं इसमें डेढ़ कप पानी ऐड करूँगी और चिकन को और सात से आठ मिनट अच्छे से पका लेना है। सात से आठ मिनट सूप को और पकाने से उसका एक हिस्सा पानी कम हो जाता है और चिकन के पैर का पूरा जूस सूप में उतर जाता है और टेस्टी सूप बन के रेडी हो गया। आपको सूप में थिकनेस चाहिए तो आप उसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिक्स करके डाल सकते हैं। आप इसको बच्चों को रोटी, चावल या रेसी पीने को दे सकते हैं। अगर आपके बच्चे तीखा खाते हैं तो आप इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं।